सोयाबीन के सीजन की शुरुआत सितंबर में हो जाती है। सितंबर से लेकर अक्टूबर माह तक सोयाबीन के भाव पाँच हजार रुपये प्रति क्विंटल के लगभग थे, लेकिन इसके बाद लगातार सोयाबीन के भाव कम होते गए। अभी वर्तमान में सोयाबीन के भाव न्यूनतम समर्थन मूल्य के करीब है। सोयाबीन का समर्थन मूल्य चार हजार छह सौ रुपये प्रति क्विंटल है। सोयाबीन का भाव कम मिलने के कारण कई किसानों एवं व्यापारियों ने सोयाबीन स्टॉक कर रखा है। ऐसे किसानों एवं व्यापारियों के लिए अच्छी खबर यह है कि सोयाबीन के भाव के बढ़ने की अब जाकर संभावना बनी है। सोयाबीन के भाव विदेशी मार्केट पर निर्भर हैं। ब्राजील एवं अर्जेंटीना में सोयाबीन की पैदावार एवं पाम तेल की उपलब्धता पर सोयाबीन के भाव निर्भर करते हैं। ब्राजील में सोयाबीन की कटाई चल रही है, लगभग 15 परसेंट कटाई पूरी हो चुकी है। ब्राजील में चल रही कटाई के पश्चात अमेरिकी कृषि मंत्रालय यूएसडीए रिपोर्ट जारी करने वाला है। यह रिपोर्ट इस माह के अंत तक आएगी, लेकिन इसके पूर्व मलेशिया से एक अन्य रिपोर्ट जारी हुई है। इस रिपोर्ट के बाद से ही सोया तेल के भाव में तेजी आई है, जिसके परिणाम स्वरूप सोयाबीन के भाव में भी हल्की बढ़ोतरी होने लगी है। भारत में वर्तमान समय के दौरान शादियों का सीजन शुरू हो चुका है। इससे इस बात की प्रबल संभावना बन गई है कि आगामी मार्च एवं अप्रैल माह के दौरान सोयाबीन के भाव बढ़ेंगे। सोयाबीन भाव की पूरी रिपोर्ट क्या है एवं सोयाबीन के प्लांट एवं mandi bhav क्या है, आइए सब कुछ जानते हैं। प्रमुख रूप से सोया तेल की बिक्री एवं सोया खाली डीओसी की बिक्री पर निर्भर करते हैं। पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष sarson की अच्छी पैदावार, पाम तेल की सर्वाधिक उपलब्धता एवं सोयाबीन का स्टॉक अधिक होने के कारण सोया तेल के भाव लगातार काम बने हुए थे। इन सब के बीच अब मलेशिया से पाम तेल की रिपोर्ट जारी हुई है। रिपोर्ट के अनुसार मलेशिया में पिछले दिसंबर की तुलना में जनवरी में उत्पादन में 9.59 प्रतिशत कम, स्टॉक में 11.83 प्रतिशत कम बताई गई है। इसके साथ ही मलेशिया से पाम तेल के निर्यात में शून्य दशमलव आठ पाँच प्रतिशत की वृद्धि दर्ज हुई है। पाम तेल के स्टॉक में कमी एवं निर्यात अधिक होने के कारण आने वाले समय में पाम तेल का स्टॉक और घटने के आसार बन गए हैं। सोयाबीन बाजार में इसी कारण सोयाबीन के भाव में तेजी का रूप बनने लगा है। सोया तेल में सुधार आ गया। एक प्रमुख मीडिया द्वारा किए गए सर्वे के अनुसार जनवरी माह के अंत में लगातार तीसरे महीने पाम तेल के स्टॉक में कमी होकर मलेशिया पाम तेल का स्टॉक छह दशमलव छह दो प्रतिशत घटकर इक्कीस दशमलव चार शून्य लाख टन रहा, क्योंकि कच्चा पाम तेल का उत्पादन दिसंबर माह के मुकाबले ग्यारह दशमलव आठ तीन प्रतिशत घटकर तेरह दशमलव सात शून्य लाख टन हुआ। जनवरी माह के दौरान भारत में पाम तेल का आयात निचले स्तर पर हुआ, क्योंकि आयातक कम कीमत की वजह से सोया डीगम का आयात करने लगे हैं।
विश्व में सबसे बड़े दूसरे उत्पादक देश में कम उत्पादन, अन्य खाद्य तेल की कीमतों में तेजी और मलेशियाई मुद्रा रिंगिट डॉलर के मुकाबले शून्य दशमलव दो एक प्रतिशत कमजोर होने से पिछले सप्ताह अप्रैल वायदे में तेजी रही थी। यहाँ भी वेटिंग हो गई है। जानकार इससे अंदाजा लगा रहे हैं कि मार्च अप्रैल में सोयाबीन वायदा बाजार भाव पड़ेगा, इसी के अनुसार सोयाबीन के भाव में भी तेजी आएगी। मलेशिया पाम तेल वायदा बुधवार को बढ़त के साथ बंद हुआ। बताया जा रहा है कि वहां तेल का भंडार छह महीने में सबसे निचले स्तर पर आ गया है। दरअसल स्टॉक अपेक्षा से अधिक गिरा है, ऐसा जानकार मान रहे हैं। इससे दुनिया भर में अन्य खाद्य तेलों के दाम पर भी असर पड़ेगा। Chicago board of trade CBOT पर सोया तेल की कीमतें एक दशमलव दो प्रतिशत बढ़ी है। भारत में भी पाम तेल का आयात जनवरी में बारह प्रतिशत से अधिक गिर गया है। भारत में पाम तेल का आयात कमजोर होने से सोया तेल के भाव में बढ़ोतरी होगी। इससे स्वाभाविक तौर पर सोयाबीन प्लांट के भाव में तेजी आएगी। Bureau report, Market Times TV.